हेलो दोस्तों, आज के क्लास में हम speedy Bihar current affair July 2024 edition में दिया गया चैप्टर बिहार की प्रमुख योजनाएं इस टॉपिक को कवर करेंगे। मेरा नाम प्रियंका है और मेरी क्लास में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। बिहार की प्रमुख योजनाएं। बिहार की प्रमुख योजनाएं। मिशन परिवर्तन। मिशन परिवर्तन की शुरुआत हुई 4 मई 2023 में। उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने मेडिकल कॉलेजों में सुधार के लिए मिशन 60 दिन के तर्ज पर मिशन 60 दिन के तर्ज पर मिशन परिवर्तन को लॉन्च किया। उद्देश्य है उद्देश्य है अस्पतालों को मरीज फ्रेंडली बनाना एवं चिकित्सीय व्यवस्था को बेहतर करना है। हर घर गंगा जल योजना एवं गंगा जल आपूर्ति योजना। हर घर गंगा जल योजना एवं गंगा जल आपूर्ति योजना शुरुआत हुई 27 नवंबर 2022 नालंदा जिले के राजगीर से। उद्देश्य है गंगा जल आपूर्ति योजना के तहत गंगा नदी के पानी को पाइपलाइन के जरिए राजगीर, गया, बोधगया एवं नवादा में उपलब्ध करवाना। कुल पाइपलाइन की लंबाई एक सौ इक्यावन किलोमीटर एवं कुल बजट चार हजार चार सौ पचहत्तर करोड़। इस त, इस तहत प्रतिदिन 135 लीटर शुद्ध जल आपूर्ति का लक्ष्य रखा गया। बोधगया में इसकी शुरुआत 28 नवंबर 2022 को की गई। बोधगया में इसकी शुरुआत 28 नवंबर 2022 को की गई। मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना। मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना शुरुआत हुई 21 अक्टूबर 2022। इस योजना के तहत अब डिजिटल हेल्थ ऐप के जरिए हॉस्पिटल में डॉक्टर और बेड है या नहीं यह जान सकेंगे। इस योजना को अगले पाँच वर्षों में 2022 से 2023 से 2026-27 चरणबद्ध तरीके से लागू किया जाएगा। मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना। मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना शुरुआत हुई 15 सितंबर 2022 से। इस योजना के तहत प्रत्येक वार्ड में 10 सोलर लाइट लगाए जाएंगे।
मुख्यमंत्री सूक्ष्म बागवानी योजना। मुख्यमंत्री सूक्ष्म बागवानी योजना शुरुआत अगस्त 2022 से। इस योजना के तहत बिहार सरकार सूक्ष्म सिंचाई प्रणाली का उपयोग करने वाले किसानों को फल की खेती के लिए सब्सिडी देगी। रोपण सामग्री के मद में अधिकतम तीस हजार रुपये प्रति हेक्टेयर अथवा लागत का 50 प्रतिशत सब्सिडी के रूप में दी जाएगी। फिश ऑन व्हील्स योजना। फिश ऑन व्हील योजना शुरुआत जून 2022 बिहार पशुपालन एवं मत्स्य विभाग द्वारा। उद्देश्य है राज्य के सभी टीबी मरीजों की इम्यूनिटी बढ़ाकर उन्हें स्वस्थ करने और उनके परिवार के सदस्यों को संक्रमण से बचाने के लिए। इसके तहत मरीजों के घर पहुंचकर उन्हें मछली चावल खिलाया जाएगा। निपुण बिहार योजना। निपुण बिहार योजना शुरुआत हुई अप्रैल 2022 में बिहार के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर द्वारा। इस योजना को प्रथम कक्षा से तीसरी कक्षा तक के विद्यार्थियों में आधारभूत साक्षरता एवं संख्यात्मक ज्ञान में सुधार हेतु लाया गया है। बजट 2023-24 के तहत इसे प्रथम से पाँचवीं कक्षा तक बढ़ा दिया गया है। बजट 2023-24 के तहत इसे प्रथम से पाँचवीं कक्षा तक बढ़ा दिया गया है। गंगा जल उदय योजना। गंगा जल उदय योजना बिहार सरकार की एक महत्वाकांक्षी योजना है, जिसके द्वारा राजगीर, गया, बोधगया और नवादा के लोगों को शुद्ध पेयजल उपलब्ध कराया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा 6 अक्टूबर 2021 को इसके कार्यों की समीक्षा की गई, जिसके अनुसार मूल योजना का कार्य मार्च 2022 तक पूरा हो जाएगा और जल वितरण का कार्य जून 2022 तक आरंभ करने का लक्ष्य रखा गया है। मुख्यमंत्री कृषि यंत्र सब्सिडी योजना शुरुआत अक्टूबर 2021 से। इसके तहत 10 लाख रुपए के कृषि यंत्र बैंक स्थापित करने के लिए सरकार किसान, किसान समूह या संस्थान को 8 लाख रुपए तक अनुदान देगी। 25 और 40 लाख तक 25 और 40 लाख तक के कृषि यंत्र बैंक स्थापना के लिए सरकार 40 प्रतिशत तक का अनुदान देगी।
मुख्यमंत्री युवा उद्यमी और महिला उद्यमी योजना शुभारंभ 18 जून 2021 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा। उद्देश्य है स्वरोजगार और स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए। इन योजनाओं के तहत युवाओं और महिलाओं को रोजगार के लिए सरकार की ओर से 10 लाख रुपए तक का लोन 50 फीसदी अनुदान के साथ मिलेगा। इस योजना के तहत मिलने वाले लोन में केवल 5 लाख रुपए ही चुकाने होंगे। यह राशि लाभार्थी को एक प्रतिशत ब्याज के साथ सात वर्षों में चौरासी समा, समान किस्तों में के माध्यम से जमा करनी होगी। यह राशि लाभार्थी को एक प्रतिशत ब्याज के साथ सात वर्षों में चौरासी समान किस्तों के माध्यम से जमा करनी होगी। योजना के पात्र, योजना के पात्र हैं 18 से 50 वर्ष के बीच के सभी लोग। बाल हृदय योजना, बाल हृदय योजना शुभारंभ 1 अप्रैल 2021 को। इसे सीएम नीतीश कुमार ने आत्मनिर्भर बिहार के साथ निश्चय टू योजना के सबके लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य सुविधा के तहत शुरू किया है। उद्देश्य हृदय में छेद के साथ जन्मे बच्चों के लिए निःशुल्क उपचार। गरीब कल्याण रोजगार अभियान, गरीब कल्याण रोजगार अभियान शुभारंभ 20 जून 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बिहार के खगड़िया जिला के तेल्हर गांव से तेल्हार गांव से। उद्देश्य कोविड 19 के प्रकोप से गांवों में लौटने वाले प्रवासी कामगारों के रोजगार और आजीविका के अवसरों को बढ़ावा देने के लिए। यह अभियान बिहार के 32 जिलों में लागू है। यह अभियान बिहार के 32 जिलों में लागू है। घर तक फाइबर योजना, घर तक फाइबर योजना शुरुआत 21 सितंबर 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बिहार से। उद्देश्य है पैंतालीस हजार नौ सौ पैंतालीस गांवों को इंटरनेट की सुविधा से जोड़ना। लागत चौदह हजार करोड़। विभाग इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मंत्रालय।
विभाग है इलेक्ट्रॉनिक्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मंत्रालय। बाल सहायता योजना। बाल सहायता योजना शुभारंभ हुआ 30 मई 2021 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा। इस योजना के माध्यम से वह सभी बच्चों जिनके माता-पिता की मृत्यु कोरोना वायरस संक्रमण के कारण हुई है, उन्हें 18 वर्ष होने तक 1500 रुपये प्रति माह की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। हर घर नल का जल योजना। हर घर नल का जल योजना शुभारंभ 28 अगस्त 2020। गांवों में कनेक्शन देने के मामले में 19 जिलों में 100 प्रतिशत लक्ष्य प्राप्त किया है। दूसरी ओर शहरों में 15 जिलों ने 100 प्रतिशत लक्ष्य प्राप्त किया है। गांवों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में प्रथम स्थान पर बांका है। गांवों में नल जल कनेक्शन देने के मामले में प्रथम स्थान बांका है। शहरों के मामले में प्रथम स्थान पर जहानाबाद जिला है। शहरों के मामले में प्रथम स्थान पर जहानाबाद जिला है। बिहार में स्वामित्व योजना शुभारंभ 24 अप्रैल 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। इसके तहत ग्रामीण क्षेत्रों में ड्रोन के माध्यम से भूमि का सर्वे तथा मैपिंग कर प्रॉपर्टी कार्ड दिया जाएगा, जिसमें जमीन से संबंधित जानकारी रहेगी। बिहार एससी एसटी उद्यमी योजना। बिहार एससी एसटी उद्यमी योजना शुरुआत 4 अगस्त 2018 को। इस योजना के तहत उद्योग लगाने के लिए लाभार्थी को 10 लाख तक की राशि प्रदान की जाएगी। 5 लाख रुपए की राशि अनुदान के रूप में उपलब्ध होगा तथा शेष 5 लाख रुपए ब्याज मुक्त ऋण के रूप में चौरासी किस्तों में जमा करना होगा। छात्र क्रेडिट कार्ड योजना शुरुआत 2 अक्टूबर 2016 को। इस योजना का उद्देश्य आर्थिक रूप से कमजोर बारहवीं पास विद्यार्थियों को उच्च शिक्षा या तकनीकी पाठ्यक्रमों कुल 36 प्रकार के पाठ्यक्रमों में प्रवेश लेने के लिए 4 लाख तक शिक्षा ऋण दिया जाएगा।
मुख्यमंत्री वृद्धन पेंशन योजना शुभारंभ 1 अप्रैल 2019 को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा। इस योजना के अंतर्गत 60 से 79 वर्ष की आयु के लोगों को हर महीने 400 रुपया तथा 80 वर्ष से अधिक आयु के लोगों के लिए हर महीने 500 रुपये की पेंशन आर्थिक सहायता के रूप में प्रदान की जाती है। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना। मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना शुभारंभ 3 अगस्त 2018 को। इस योजना के तहत बिहार में लड़कियों को इंटर पास करने पर दस हज़ार रुपये तथा स्नातक उत्तीर्ण करने पर पच्चीस हज़ार रुपये की राशि दी जाएगी। इस योजना के तहत किसी बालिका को उसके जन्म से लेकर स्नातक करने तक चौवन हजार एक सौ रुपये दिए जाएंगे। बिहार पत्रकार सम्मान पेंशन योजना शुभारंभ 13 फरवरी 2019। इस योजना के तहत 20 वर्ष तक पत्रकारिता का अनुभव रखने वाले पत्रकारों को प्रति माह छः हज़ार रुपये पेंशन दिए जाएंगे। 60 साल और उसके ऊपर के पत्रकारों को ही यह लाभ दिया जाएगा। प्यार का पौधा अभियान। प्यार का पौधा अभियान शुभारंभ 14 फरवरी 2020 को पटना में पर्यावरण वन विभाग द्वारा। उद्देश्य है पर्यावरण की सुरक्षा के लिए पेड़ की प्रथा को बढ़ावा देना। पर्यावरण की सुरक्षा के लिए पेड़ लगाने की प्रथा को बढ़ावा देना। जल जीवन हरियाली मिशन। जल जीवन हरियाली मिशन शुभारंभ 26 अक्टूबर 2019 महात्मा गांधी की 150वीं वर्षगांठ पर। राज्य में रह रहे किसानों को सरकार पचहत्तर हजार पाँच सौ रुपये की सब्सिडी मदद राशि के रूप में प्रदान करेगी। ग्रामीण उजाला योजना। ग्रामीण उजाला योजना शुभारंभ 19 मार्च 2021 आरा से केंद्रीय मंत्री आर के सिंह द्वारा। इस योजना के तहत कार्यशील पुराने तापविद्युत बल्बों के बदले मात्र दस रुपये में ग्रामीण क्षेत्रों में एलईडी बल्बों सात वाट और बारह वाट के तीन साल की गारंटी के साथ का वितरण किया जाएगा। इस योजना के तहत कार्यशील पुराने तापविद्युत बल्बों के बदले मात्र दस रुपये में ग्रामीण क्षेत्रों में एलईडी बल्ब का वितरण किया जाएगा।
मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना शुरुआत 2 अक्टूबर 2016 को। इस योजना का मुख्य उद्देश्य 20 से 25 वर्ष के बेरोजगार युवाओं को रोजगार प्राप्त करने में सहायता देने के लिए दो वर्षों तक एक हज़ार रुपये प्रति माह की दर से सहायता भत्ता देना है। कुशल युवा कार्यक्रम। कुशल युवा कार्यक्रम शुरुआत 2 अक्टूबर 2016 को। यह योजना राज्य के मूल निवासियों 15 से 25 वर्षों के दसवीं या बारहवीं पास बेरोजगार युवाओं को भाषा एवं संवाद कौशल, बुनियादी कंप्यूटर ज्ञान एवं व्यवहार कौशल का प्रशिक्षण देने के लिए प्रतिबद्ध है। विधवा पेंशन योजना। इसके अंतर्गत विधवा महिला को पाँच सौ रुपये प्रति माह पेंशन दिया जाएगा। इसके लिए विधवा महिला की कम से कम 18 साल होनी चाहिए। इसके लिए विधवा महिला की उम्र कम से कम 18 साल होनी चाहिए। उद्देश्य है विधवा महिलाओं की आर्थिक स्थिति में सुधार लाना है। मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना। मुख्यमंत्री कन्या सुरक्षा योजना, यह योजना बिहार में जुलाई 2008 से संचालित की जा रही है। इसके अंतर्गत गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले परिवारों में जन्म लेने वाली कन्या को जन्म के समय दो हज़ार रुपये की राशि कन्या के नाम से निवेश कर प्रमाण पत्र उपलब्ध कराया जाता है। मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना। इस योजना के तहत गरीबी रेखा से नीचे की परिवारों को विवाह के समय पाँच हज़ार रुपये की आर्थिक मदद दी जाती है। इस योजना का संचालन समाज कल्याण विभाग द्वारा किया जाता है। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना। इसके तहत दसवीं कक्षा की परीक्षा में प्रथम श्रेणी से उत्तीर्ण छात्राओं को दस हज़ार रुपये प्रति छात्र प्रोत्साहन स्वरूप धनराशि उपलब्ध कराई जाती है। सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना। सिविल सेवा प्रोत्साहन योजना, इस योजना में वे सभी उम्मीदवार जिन्होंने यूपीएससी की प्राइमरी लेवल पीटी की परीक्षा उत्तीर्ण की है, उन्हें एक लाख रुपए की वित्त सहायता प्रदान की जाएगी।
यह योजना वे सभी उम्मीदवार जिन्होंने यूपीएससी प्राइमरी लेवल पीटी की परीक्षा उत्तीर्ण की है, उन्हें एक लाख रुपए की वित्त सहायता प्रदान की जाएगी। यदि बीपीएससी यदि बीपीएससी की प्राइमरी लेवल पीटी की परीक्षा उत्तीर्ण की है तो उन्हें पचास हजार रुपये की वित्त सहायता प्रदान की जाएगी। मुख्यमंत्री फसल सहायता योजना, इस योजना के तहत वास्तविक उपज दर में 20 प्रतिशत तक की कमी आने पर पचहत्तर सौ रुपये प्रति हेक्टेयर तथा 20 प्रतिशत से ज़्यादा कमी आने पर दस हज़ार प्रति हेक्टेयर राशि दी जाएगी। यह सहायता राशि अधिकतम दो हेक्टेयर पर दिया जाएगा। ई समर्थ योजना, ई समर्थ योजना सभी विद्यालयों को कंप्यूटर आधारित शिक्षा शिक्षा से जोड़कर मल्टीमीडिया पाठ्य सामग्री तैयार कर उसे कंप्यूटर एवं प्रोजेक्टरों की सहायता से बच्चों को पढ़ाने का प्रावधान है। दिव्यांग विकलांगता पेंशन योजना, वैसे व्यक्ति जो 40 प्रतिशत या उससे अधिक अपंग हैं तथा जो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय विकलांगता पेंशन योजना के तहत शामिल नहीं है, उन्हें पेंशन दिया जाएगा। इस योजना के तहत तीन सौ रुपये प्रति माह दैनिक खर्चे के रूप में दिया जाएगा। निःशुल्क बस या ट्रेन सेवा का लाभ भी प्राप्त होगा। मुख्यमंत्री परिवार लाभ योजना, मुख्यमंत्री परिवार लाभ योजना समाज कल्याण विभाग द्वारा बीपीएल वाले परिवारों की आर्थिक सहायता के लिए इस योजना की शुरुआत की गई है। इसके अंतर्गत 18 से 60 वर्ष की आयु वर्ग के कमाऊ सदस्य के अकस्मात मृत्यु पर उसके आश्रित को एक मुश्त बीस हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी। बीस हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाती है। मध्याह्न भोजन योजना, इसके तहत राज्य के सभी सरकारी विद्यालयों में वर्ग एक से आठ तक के सभी बच्चों को मध्याह्न भोजन उपलब्ध कराया जाएगा।
मध्याह्न भोजन योजना, इसके तहत राज्य के सभी सरकारी विद्यालयों में वर्ग एक से आठ तक के सभी बच्चों को मध्यवान मध्याह्न भोजन उपलब्ध कराया जाएगा। बिहार राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन जीविका, बिहार जीविका परियोजना आजीविका संबंध गतिविधियों के लिए सहयोग प्रदान करके गरीबी उन्मूलन हेतु राज्य सरकार की एक महत्वाकांक्षी पहल है। जीविका ने वर्ष 2015-16 से बिहार रूप रूपकांति विकास परियोजना BTDP प्रारंभ की, जिसे जीविका टू कहा जा रहा है। जीविका टू कहा जा रहा है। ममता योजना, ममता योजना, इस योजना का उद्देश्य बिहार राज्य में नवजात बच्ची एवं उसकी माता को स्वास्थ्य सेवा उपलब्ध कराना तथा स्वास्थ्य वातावरण प्रदान कराना है। इसके तहत दाइयों को जच्चा बच्चा की देखभाल के लिए पचहत्तर रुपये प्रदान किया जाता है। इसके तहत दाइयों को जच्चा बच्चा की देखभाल के लिए पचहत्तर रुपये प्रदान किया जाता है। बिहारी शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना, बिहारी शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना, बिहारी शताब्दी कुष्ठ कल्याण योजना के अंतर्गत विजिबल डिफॉर्मिटीज ग्रेड टू के कुष्ठ रोगी को भोजन आदि हेतु पंद्रह सौ रुपये प्रति माह कुष्ठ रोगी दर से आर्थिक सहायता दी जाती है। मिशन इंद्रधनुष, मिशन इंद्रधनुष बिहार में इस मिशन की शुरुआत 7 अप्रैल 2015 को हुई थी। इसकी शुरुआत सर्वप्रथम राज्य के 20 सबसे पिछड़े जिलों में की गई थी। इस योजना के तहत प्रत्येक महीने की सात तारीख को घर के पास विशेष कैंप के जरिए बच्चों को सात बीमारियों से बचाव के लिए टीके लगाए जाते हैं। परवरिश योजना, परवरिश योजना, इस योजना का प्रारंभ 2014 में बिहार राज्य सरकार द्वारा की गई थी। इस योजना का प्रमुख उद्देश्य वंचित एवं अनाथ बच्चों को पालन पोषण कर उसके समुदाय के स्तर पर ही सुनिश्चित करना है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य वंचित एवं अनाथ बच्चों का पालन पोषण उनके समुदाय के स्तर पर ही सुनिश्चित करना है।
मुख्यमंत्री पोशाक योजना। मुख्यमंत्री पोशाक योजना यह योजना बिहार सरकार द्वारा वर्ष 2009 से 2010 से संचालित है। इस योजना के अंतर्गत राजकीय, राजकीयकृत सहायता प्रदान अल्पसंख्यक विभाग सहित प्रारंभिक विद्यालयों के वर्ग तीन से पाँच में नामांकित प्रत्येक छात्र छात्राओं को पाँच सौ रुपये नगद प्रदान किया जाता है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। क्लास अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट पार्ट मिलती हूँ मैं मिलती हूँ मैं अगली क्लास में। जय हिंद, थैंक यू।